ओम। प्रिय विद्यार्थियों, नैतिक शिक्षा विषय की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम नैतिक शिक्षा विषय का पाठ नंबर नौ पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है गुणगान। तो ये एक बहुत ही सुंदर कविता है, इसको हम गायन विधि से पढ़ेंगे और गायन विधि से हम याद भी करेंगे। तो मैं जैसे शुरू कर रहा हूँ, जैसे मैं गाऊंगा उसी प्रकार आप भी गाने का प्रयत्न करेंगे। प्रेमी वन कर प्रेम से ईश्वर के गुण गाया कर, मन मंदिर में गाफिला भक्ति दीप जलाया कर। सोने में तो रात गुजारी दिन भर करता पाप रहा, इसी तरह बर्बाद तू बंदे करता अपना आप रहा। प्रातः समय उठ ध्यान से सत्संग में तू जाया कर, प्रेमी बन कर प्रेम से ईश्वर के गुण गाया कर। नरतन के चोले का पाना बच्चों का कोई खेल नहीं, जन्म जन्म के शुभ कर्मों का होता जब तक मेल नहीं। नर तन पाकर प्रेम से उत्तम कर्म कमाया कर, प्रेमी बन कर प्रेम से ईश्वर के गुण गाया कर। पास तेरे है दुखिया कोई तूने मौज उड़ाई क्या, भूखा प्यासा पड़ा पड़ोसी तूने रोटी खाई क्या। सबसे पहले पूछ कर फिर तू भोजन खाया कर, प्रेमी बन कर प्रेम से ईश्वर के गुण गाया कर। प्रेमी बन कर प्रेम से ईश्वर के गुण गाया कर। तो बेटा इसमें क्या गुणगान किया जा रहा है, क्या परमात्मा के साथ जो भक्ति की जा रही है, आइए हम समझते हैं। इसमें कहा जा रहा है कि प्रेमी बन के प्रेम से ईश्वर के गुण गाया कर। हे व्यक्ति, हे कलयुगी प्राणी, हे मनुष्य, आप सबसे पहले प्रेमी बनो, हर प्रकृति वनस्पति हर किसी से प्रेम करने वाले बनो और प्रेम के साथ ही परमात्मा का गुणगान किया करो, भगवान की आराधना किया करो। मन मंदिर में गाफिला, अरे गाफिला ये व्यक्ति अपने मन रूपी मंदिर में भक्ति दीप जलाया कर। मन मन के जो मंदिर है उसमें भक्ति का दीप जलाया कर। भक्ति का दीप जलाने का यहाँ पर क्या तात्पर्य है कि हर व्यक्तियों के प्रति, हर प्राणियों के प्रति प्रेम की भावना रखा करो। यही मन के अंदर भक्ति दीप जलाने का तात्पर्य है।
आगे कहते हैं, सोने में तो रात गुजारी, दिन भर करता पाप रहा। अभी तक तो तुमने अपनी ज़िंदगी की जो सोने में सारी रातें गुजार दी हैं, अर्थात जो भी रातें आपकी ज़िंदगी में आई वो सब नींद में ही गुजार दी है, सो सो के गुजार दी हैं, और दिन भर करता पाप रहा। और जो दिन में तुम्हें दिन मिला शुभ कार्य करने के लिए, उसमें भी आप पाप करते रहे। इसी तरह बर्बाद तू बंदे करता अपना आप रहा। इसी प्रकार हे बंदे, हे, हे मनुष्य, तू अपना आप अपनी ज़िंदगी को बर्बाद कर रहा है। कैसे? दिन सोने में, रात सॉरी रात सोने में, दिन पाप कर्मों को करने में। इसी तरह आपने अपना आप जो वो बर्बाद कर रखा है। आगे कहते हैं, प्रातः समय उठ ध्यान से सत्संग में तू जाया कर। अरे भैया, प्रातः काल सुबह जल्दी उठ करके भगवान का ध्यान किया करो और सत्संग में जाया करो। ठीक है, सत्संग में जाने से व्यक्ति की बुद्धि में निखार आता है, व्यक्ति के जीवन में निखार आता है। इसलिए हमें प्रातः काल जल्दी उठ करके स्नान आदि करके सत्संग में जाना चाहिए। आगे कहते हैं, प्रेमी बनकर प्रेम से ईश्वर के गुण गाया कर। प्रेमी बनो और प्रेम के साथ भगवान का गुणगान किया करो। आगे कहते हैं, नर तन के चोले का पाना बच्चों का कोई खेल नहीं। ये नर तन, नर होता मनुष्य का, तन होता शरीर। मनुष्य का शरीर में, मनुष्य के शरीर के रूप में जन्म लेना, अर्थात नर तन का चोला पाना मतलब नर के रूप में जन्म लेना बच्चों का कोई खेल नहीं। ये कोई बच्चे का खेल नहीं कि मनुष्य के रूप में जन्म लेना। इस संसार में बच्चे चौरासी लाख योनियां हैं। विभिन्न प्रकार के कीट पतंगे, पशु पक्षी, जीव जंतु और विभिन्न प्रकार के सांप सपेरे, मेंढक इत्यादि, ये कुल मिलाकर के चौरासी लाख योनियां हैं। इन सब में मनुष्य के तन का मनुष्य रूपी जन्म तब मिलता है जब पता नहीं हमारे कितने जन्मों का पुण्य होता है। नीचे बता रहे हैं, जन्म जन्म के शुभ कर्मों का होता जब तक मेल नहीं। जब तक हमारे सभी जन्मों के शुभ कर्मों का, हमारे द्वारा अर्जित किए गए पुण्य कर्मों का जब तक मेल नहीं होता तब तक हमें मनुष्य रूपी जन्म नहीं मिलता है। फिर से ध्यान देंगे, नर तन के चोले का पाना बच्चों का कोई खेल नहीं, जन्म जन्म के शुभ कर्मों का होता जब तक मेल नहीं। जब तक हमारे पूर्वार्जित पिछले सभी जन्मों के छोटे छोटे शुभ कर्मों को मिला करके बहुत सारे कर्मों का मेल हो जाता है, शुभ कर्मों का काफ़ी अधिक मेल हो जाता है, तब जा करके हमें मनुष्य का जन्म मिलता है। ये मनुष्य का जन्म पर पाना कोई बच्चे का खेल नहीं है कोई। फिर आगे कहते हैं कि नर तन पाकर प्रेम से उत्तम कर्म कमाया कर। अब जब तुम्हें नर तन ये मनुष्य रूपी जन्म मिल गया है तो भैया इसमें आकर के तो उत्तम कर्म कमाया करो, क्योंकि बुद्धि जो सिर्फ मनुष्य के पास है, पशु पक्षी जीव जंतु के पास बुद्धि नहीं होती, उनको कब किस समय कौन सा कार्य करना उनको उत्तम ज्ञान नहीं होता है। लेकिन मनुष्य के पास बुद्धि भी है, ज्ञान भी है। इसलिए कहते हैं कि मनुष्य का जन्म लेने के बाद तो उत्तम कर्म किया करो।
प्रेमी बनकर प्रेम से ईश्वर के गुण गाया कर और प्रेमी बन करके प्रेम के साथ भगवान का गुणगान किया करो। नेक्स्ट है, पास तेरे है दुखिया कोई, तूने मौज उड़ाई क्या। यदि आपके पास में, आपके करीब में या आपके बगल में कोई यदि दुखी इंसान बैठा है तो आप क्या मौज उड़ा रहे हैं? आपका मौज उड़ाना, आपकी मस्ती करना व्यर्थ है, क्योंकि वो पीड़ित है, दुखी है, तो आपको उसकी मदद करनी चाहिए, आपको ऐसी मस्ती नहीं करनी चाहिए, मौज नहीं उड़ानी चाहिए। भूखा प्यासा पड़ा पड़ोसी, तूने रोटी खाई क्या। आपके बगल में यदि कोई व्यक्ति भूख से बिलख रहा है, भूखा प्यासा है, जिसके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, तो आपका रोटी खाना व्यर्थ है, क्योंकि आपका दायित्व कि आप उसका भी सहारा बने, उसको भी भोजन के लिए पूछें आप। सबसे पहले पहले सबसे पूछ कर फिर तू भोजन खाया कर। यदि आपके बगल में ऐसा कोई भूखा प्यासा कोई पड़ोसी ऐसा घर में अथवा मोहल्ले में कोई ऐसा है तो भैया उसको पूछना चाहिए हमें, फिर हमें भोजन करना चाहिए। प्रेमी बनकर प्रेम से ईश्वर के गुण गाया कर, और हमें प्रेमी बन करके प्रेम के साथ भगवान का गुणगान करना चाहिए, भगवान की आराधना करनी चाहिए। ये था हमारा आज का पाठ गुणगान। तो इसमें भगवान के गुणों की बात कही गई और हमारे जीवन को किस प्रकार श्रेष्ठ बनाना, इस प्रकार के विचार बताए गए हैं। और हमें अपने आज जीवन में क्या क्या करना है, मनुष्य का रूपी जन्म हमें क्यों मिला है, किस लिए मिला है, हमारे क्या क्या दायित्व है, वो हमें कैसे पूरे करने हैं। तो बेटा इस पाठ को आप सुनेंगे, इस पाठ को आप गायन विधि से भी सुनेंगे और समझेंगे भी और गाने का प्रयत्न भी करेंगे, क्योंकि बहुत सुंदर कविता है और इसका अभ्यास कार्य हम कल करेंगे। इन शब्दों के साथ इति ओम शम।